नमस्ते प्यरा भिरतीऊंग जैसा कि आपको बता ही है भारत के इतिहास के महत्वपुन प्रश्णों पर अभ्यास कारी हमारा चल रहा है सिंदुगाटी सब्यता और वेदिक कल से रिलेटेट महत्वपुन प्रश्णों पर अभ्यास हमने पिछले वीडियो में कर लिया है आज हम उसके आगे के जो टोपिक हैं मोरिकल और गुपते कल से संबंदित महत्वपुन प्रश्णों पर अभ्यास करेंगे आपको इससे फाइदा ये होगा कि रीट पटवारियर कॉंस्टेबल में भारत का इतियास है इन प्रश्णों को सोल करते समय और प्रश्णों की हम जब व्याख्या करेंगे तब संबंदिक टोपिक आपका पूरा मैंड में वापस रिकॉल हो जाएगा पढ़ा होवा ज्यान इस्ताई हो जाएगा और कोई गलती है तो उसको भी आप नोट करके वापस सही तरह से आप अभ्यास करने में लग जाएंगे तो स्टाट करते हैं मोर्यकल और गुप्तकल से रिलेटेट महतोपन प्रश्ण पर अभ्यास पहला प्रश्ण आपके सामने है पहला प्रश्ण ये है गुप्त वन्ष का राजा है समंद्र गुप्त और समंद्र गुप्त ने पूरे भारत को जितने के लिए दिग विजे अ नहीं है तो पहले तो आपको दीग विजय अभ्यान क्लियर होगा तो यह आप इस आंसर तक पहुच पाओगे चार ओप्षन को देखते हैं पहला उप्षन है समंद्र गुप्त की पहली निती थी प्रस्बोध धरण की निती यह उत्तरी भारत या आयावर्त के नो राजाओं के साथ अपनाई ग्रहन मोक्ष अनुग्रहन की निती दक्षनी भारत के बारा राजाओं के साथ में अपनाई दक्षिन के बारा राजाओं के संग का नेत्रत्व उस समय महिंद्रपाल राजा ने किया था और विदेश नेती का संबंद शक और कुशान राजाओं से संबंदित है option आपको चोस करना है कि अभ्यान से संबंदित कौन सी नेती सही नहीं है तो प्रस्बोध धरण की निती आर्यावर्थ के नव राजाओं के साथ में अपना ही थी clear सही है आर्यावर्थ के नव राजाओं को जीत करके उन राजाओं के शेत्रों को सी दे गुप्त सामराज्य में मिला दिया था, उनका समूल नस्ट कर दिया था, इसको कहते हैं प्रसबोत धर्ण की निती, और अप्शन तो समूंदर गुप्त की दीगविज़े अभ्यान के सम्मन्द में सही है, बो अप्शन, ग्रहन करना, दक्षिन के बारा राजाओं के शेत्रो अपना ही थी, सही है, तिसरा, जब समूंदर गुप्त साउथ पर अटेक करने जा रहा था, तब साउथ के बारा राजा एक होकर के एक संग बना दिया था, तो साउथ के बारा राजा ओके संग का नित्रत तो उस समय काची के एक राजा ने किया था, और काची उस समय पल्ल में सही बेटता नहीं है तो दक्षण के बारा राजाओ उन्हें संग बनाये था और संग का नेतरत्वा महेंदरपाल न होकर के विश्णु गोप राजा था विश्णु गोप पल्लववंश से संबंदित था पल्लववंश की उस समय कैपिटल काची थी विदेश निती शक व बारा राजाओ के संग का नेतरत्वा किस ने किया था विश्णु गोप ने किया था नहीं महेंदरपाल न है अगला प्रशन हम देख रहे हैं दूसरा प्रशन बिंदु सार कौन से धर्म का अनियाई था क्लियर आपको पता है बिंदु सार कौन से धर्म का अनियाई था जे इंदु सार का पुत्र अशोग बहुत धर्मों को मानता था, आज इवक धर्म भाग्यवादी धर्मों है, ठीक है, अगली बात करते हैं, तिसरा प्रश्न की तरफ, तो तिसरा प्रश्न अपना है, कौन, अशोग का कौन सा अभिलेक, most important question है, अशोग का कौन सा अभिलेक, नम्म की निती से संबंदित लिखवाए, लेकिन अशोग का एक मात्र अभिलेक या मोर्यकाल का एक मात्र अभिलेक, जो कर व्यवस्ता की जानकारी देता है, चार option आपके सामने है, महास्तान अभिलेक, रामपुर्वा अभिलेक, रुमंदे अभिलेक, निगिलवा सागर अ रामपुर्वा बिहार का गाउं है, यहां से अशोग का इस्तंबल एक मिला है, लेकिन कर व्यवस्ता की जानकारी नहीं मिलती और बिहार से नेपाल संबंदित नहीं है, तिसरा है रुमंदे अभिलेक, आपको बताए कि अशोग ने अपने राज्जाभी सेक के 20 साल लुम् गोतम बुद्य का जन्मस्तन, लुम्मनी की वर्तमान लोकेशन नेपाल है, और जब अशोग लुम्मनी गाउं गया हुआ था 20 साल, तो लुम्मनी के पास में गाउं था रुमंदे, उस रुमंदे गाउं में उसने अपना एक अभिलेक लिखवाया था, और उस अभिलेक मे जनकारी मिलती है कि अशोग ने वहाँ के लोगों का कर 1 बटा 4 से 1 बटा 8 कर दिया था, तो कर की जनकारी मिल रही है, रुमंदे गाउं से मिला अभिलेक, रुमंदे गाउं का अभिलेक कहां पर है तो नेपाल में, तो यहाँ पर सही अप्शन कौन सा हो जाएगा, सर, रु नेपाल के अंदर नेगलवासागर गाओंव है उस गाओं में अभिलेग नेगलवासागर गाओं के अभिलेग से हमको जानकरी मिलती है कि अश्योक ने याँ पर पराणिक बोद्ध थे कनक्मुनी उनका अस्तुब बनावा था उस अस्तुब का यहां पर उन्होंने पुना निर्मान करवाया था तो तीन प्रशन हो चुके हैं यहां पर सही हो गया रुमंदय अभिल्यक चोथे प्रशन की तरफ चलते हैं बहुत इजी क्वेशन ने चोथा चतुर्त बोद्ध संगती के अजक्ष कौन थे महाकसप, मोगली पुत्ततिस्य, वसुमित्रम और अश्वगोश क्लियर हैं तो गोतम बुद्ध जब मरने वाले थे तो उन्होंने कहा था कि मेरे मरने के हर सो साल के बाद बोद्ध धर्मस को मानने वाले संतों को बुला करके सम्मेलन करना तो गोतम बुद्ध के मरने के बाद हर सो साल में सम्मेलन होने की परंपरा चली थी जिसमें आगे जाकर के समय का ध्यान नहीं रखा गया पहला चारसो एक्टर इसहापुर्वों, दुसरा, 301 इसहापुर्वं, तीसरा, 251 इसहापुर्व और चोथा अठुतर इस्वी चार सम्मेलन होवे थे तो कहा गया कि चतुरत बद्द संगति किस के समय हुवी थी तो कनिश्क के समय, कनिश्क को कौन से वन्ष के तो कुशाण वन्ष के, पहली बात, चोथी बद्द संगति के अध्यक्ष कौन थे तो वसुमित्रों, और चोथी बद्द संगति के उपातिक्ष कौन थे तो सब पहली बौद्ध संगेती के अध्यक्ष्टे, clear हो गया है यह तक आगे चलते हैं, चार प्रशन हो चुके हैं अपने, चोथा प्रशन के अध्यक्ष्य वर्श्वमीत्रों और चोथे के बाद मैं अपन पांच वा प्रशन लेते हैं, तो पांच वा प्रशन अपने पास में मोर्य कल से रिलेक्टेड ही है गुप्त कल से रिलेक्टेड है कि नालंदा विश्य विद्याले का निर्मान किसके समय हुआ most important question है नालंदा विश्य विद्याले बिहार में है नालंदा विश्य विद्याले का निर्मान किसके समय हुआ तो गुप्त वंश की राजा सीधा अंसर में बता रहा हूँ गुप्त वंश की राजा कुमार गुप्त के समय अब कुमार गुप्त नाम आया है तो कुमार गुप्त से रिलेटेट तीन-चार बाते और देख लेते हैं कुमार गुप्त ने अपने सिक्के पर गरुड की आकरती के स्थान पर महीर की आकरती अंकित करवाई, जबकि कुमार गुप्त से पहले जितने भी गुप्त राजा हुए थे, उन्होंने अपने सिक्के पर गरुड का अंकन करवाया था, क्योंकि गरुड गुप्त वंश का र कंदी के आकरति मिलती है तिसरी बात और गुजरात के गिर नार में गुजरात के गिर नार प्रांति के जुनागड में सुधर्शन जी ले जिसको सुक्ता पलासनी और सूवस्तु नदी को रोग करके चंदर गुप्त मोरे ने बनाई थी वो जिल का अंतीम-पुनन नालंदा विश्वी देले का निर्मन करवाया, गरूर के अस्तान पर मयूर के अंकन वाले सिक्के चलाएं, इसके अलावा भानुगुप्त के समय एक most important बात ये है, कि 510 इस्वी मध्यप्रदेश के एरण में भानुगुप्त के समय का एक अभीलेक मिला है, जो भारत में और आड़न भीलेक कि समय का है, भानुगुप्त के समय का, क्लियर है, चंद्रगुप्त धरितियं, दर्बार में नव रतने थे आपको पता हिए, चंद्रगुप्त धरितियं के रतनों में शामिल नहीं था, चंद्रगुपते दृतियों के दर्बार में नवरत्न थे अकबर के दर्बार में नवरत्न थे और जेपूर के राजाते प्रतापसियों कच्छवावंच के उनके दर्बार में 22 नवरत्न थे तो चंद्रगुपते दृतियों के नवरत्नों में शामिल कौन सा नहीं है तो पहले आपको नवरतन याद होंगे तो आप इस आंसर का से आंसर बता बाएंगे इस कोश्चन का से आंसर बता बाएंगे तो कालिदास नवरतन में थे अमर सिंग भी नवरतन में थे धनवंतरे भी नवरतन में थे लेकिन भासकर नव रत्न में नहीं थे भासकर गणी तक ये थे कालिदास साइत्यकार थे जिनोंने तीन महा कालिदास ने तीन नाटक दो महा काव्य और दो खंड काव्य की रशना किये कालिदास को भारत का शक्स पियर का जाता है कालिदास नव रत्तों में सबसे प्रमुक रत्न थे दूसरा अप्शन अमर सिंग अमर सिया ने अमर कोश नमक ग्रंत की रशना की थी जिसमें गुप्ते काल से रिलेटेड सभी भूमी संबंधी बातों को इसमें लिखा गया है बासकर गणितग्य थे और धन्वंतरी नव रत्न में शामिल थे आहिरुवेदा चार्य थे और धन्वंतरी के गरंत का नाम था नव नित कम तो छटे प्रशन का सभी अंसर हो गया बासकर नव रत्न में शामिल नहीं थे अगला प्रशना पन देख रहे हैं सात्वा गुप्तकाल से संबंदी साहित्य में गलत युग्म को पेहचानिये एक तरप मेंने रश्णाकार लिखिये हुए और उनके सामने उनकी रश्णा है तो रश्णाकार और रश्णा के संबंद में आपको गलत कतन चाटना है तो शुद्रक का ग्रंत म्रच कतिकम पहली बात आर्य बट्ट का ग्रंत सूर्य सिद्धान्त दूसरी बात वरा महिर का ग्रंत पंच सिद्धान्ति का तिसरी बात और वर रुच्छी का ग्रंत रावन बात चार ओप्षन आप देखिये गलत युगम को पेचानी है कि साइद्यकार और इसकी रशना में कौन सा जोड़ा सही नहीं है तो शुद्रक का म्रच्छ कटिकम गरंत सही है क्योंकि म्रच्छ कटिकम गरंत शुद्रक नहीं लिखा है म्रच्छ कटिकम का मतलब होता है मिट्टी की गाड़ी और इस ग्रंत से हमको जानकारी मिलती है कि वर्णे विवस्ता बदल चुकी है क्योंकि चारुदत्य नाम का ब्रामन वसंत सिना नमक वेश्या से प्रेम करता है और चारुदत्य नाम का ब्रामन व्यापार करने लग गया है तो मरच्च कटिकम गुप्तकाल का एक मात्र असा ग्रंत है जिसमें राजशाई वन्स की किसी वक्ति को पात्र बना करके ग्रंत नहीं लिखा है मद्यम वर्ग के लोगों को पात्र बना करके ग्रंत लिखा गया है म्रच्य कटिकम का अर्थ मिट्टी की गाड़ी होती है और म्रच्य कटिकम में नायक चारुदत्य है और नायक का वसंत सिना है सही है शुद्रक ने लिखा है म्रच्य कटिकम मतलब यह गलत युगम नहीं है आर्य बट्ट के दो ग्रंथे हैं पेला… गरंत का नाम है सुरह सित्धाuben, अब दुसरे गरंत का नाम है आरे δवत्वयम मतलब यह भी च्भ सही ए व्रा महिर के 2 गरंतें पंचप इर व्रही चुद्धान्तेका और व्राज सही तो यह आगे मुने रावनवद लिखा है तो रावनवद ग्रंथ वर्रूची का नहीं गरत का नाम पर नाम है। की का है अगले प्रश्ण की तरफ चलते हैं तो अगला प्रश्ण अपना है भारत में सरव प्रतम सोने के सिक्के जारी करने का श्रय किसको दिया जाता है most important question है कि भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के जारी करने का श्रय किसको देते हैं अप्शन देखिए, हिंद यवन, शक, कुशान और गुप्द वन्ष, तो भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के जारी किये थे हिंद यवन राजाओने, मोरेकाल के पतन के बाद हिंद यवन वन्ष भारत में सेट होता है, सबसे शुद्ध सोने के सिक्के जारी किये थे कुशा अवन राजा होने जारी किये, सबसे शुद्य सोने के सिक्के कोशान राजा होने जारी किये, और सरवादिक मातरा में सोने के सिक्के गुप्त राजा होने जारी किये, तियाँ पर option कौन सा सही हो गया, आठ प्रशन हो चुके हैं, नवे प्रशन की तरब चलते हैं, प्रशनों से संबंदित PDF फाइल आपको टेलिग्राम चैनल पर मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बोक्स में जाएए टेलिग्राम की लिंक है टेलिग्राम में एड हो ये और वहां से आपको इसकी PDF भी पुरी की पुरी वहां मिल जाएगी तो आप पेले PDF सोल करके वीडियो देखो तो भी और वीडियो देखकर के PDF सोल करो तो भी जैसे भी आपको सुवीदा हो आठ प्रशन तक अपन पहुँच चुके हैं नुवा प्रशन गुप्तकाल की वास्तुकला से संबंदित है वास्तुकला साइत्य विज्ञान गणित में अत्यदिक प्रगति के कारण गुप्तकाल को भारत का सोनकाल केते हैं और प्रशन यहाँ पर वास्तुकला से संबंदित हैं कि भारत में शिखर युक्त प्रथम मंदीर कुन सा है शिखर मंदीर की छत के उपर जो शिखर बना होता है तो भारत में शिखर युग तो पहला मंदिर कौन सा है प्रशना है देवगड का दशावतार मंदिर जिसमें विश्णू के दस अवतार है नागदा मध्यप्रदेश में विश्णू का मंदिर खोह मध्यप्रदेश में शिवजी का मंदिर और भुमरा मध्यप्रदेश में शिव मंदिर चारों मंदिर में से कौन सा मंदिर पेला है जिस पर शिकर का प्रियूक किया गया था पता ही आपको इसका आंसर सही है देवगड का दशावतार मंदिर गुप्तेकालीन वास्तुक अलाका सर्वस्रेश्ट मंदीर है देवगण का दर्शावतार मंदीर पंचायतन शली का बनावा मंदीर है अनन्त शेशनाग पर विष्णू को सोते हुए दर्शाया गया है विष्णू के 10 अवतारों से related मंदीर है अगली बात गुपतेकाल में भारत में बना इटो का पहला मंदीर है भितरी गाउं का मंदीर इसके अलावाद नचना कुटार में पारवती का मंदीर, सीरपूर का लक्षमन का मंदीर, नागदा, खो, भुमरा इन सबी गाउं में जो स्ट्रक्चर देखने को मिलते है वो गुपतेकाल से related है राजस्तान के अगर बात करें तो कोटा में गुपतेकाल से related मंदीरों के अविशेश मिलते है और गुपतेकाल के सिकों के बंडार भरतपूर के बयाना से मिलते है क्लियर हैं? नो प्रशन तक अपन पहुँच चुके हैं, दस्वे प्रशन की तरफ बढ़ते हैं दस्वा प्रशन मोरिकल से related हैं, जांग से समझना प्रशन को हैं कौन सा अधिकारी मोरिकल में 18 तिर्थों में शामिल नहीं था? पहले आपन ओप्शन देख लेते हैं, फिर इसकी वैक्या करते हैं फाइदा आपको यह हो रहा है कि प्रशन के साथ में चार ओप्शन की में सटिक वैक्या कर रहा हूँ तो वह टोपिक आपका पूरा मैंड में recall हो रहा है, revise हो रहा है तो तिर्थों में शामिल कोन नहीं था? क्या सिताद्यक्ष नहीं था? सन्निधाता नहीं था? व्यवारिक नहीं था? या कर्मान्तिक नहीं था? अब वापस आते हैं, तो इसका सई आंसर तो अपने पास में सिताद्यक्ष यह 18 तिर्थों में शामिल नहीं था क्यों नहीं था अब उसके बारे में सुनना मौरेकाल में केंद्री करण की प्रवर्ती अधिक थी सभी शक्तिया केंद्रे में नहीं थी राजा में नहीं थी और राजा को संयोग देने के लिए 18 मंत्री थे और उन 18 मंत्री को तिर्थ का जाता था तो राजा, राजा के नेचे अठारा मंत्री, अठारा मंत्री को तिर्थ, हर मंत्री हर तिर्थ अपने अपने विभाग का प्रमोगता था और इन अठारा तिर्थों के अधिन या तो 26 या 27 अध्यक्ष होते थे, ति जो सिता अध्यक्षे वो तिर्थ के अधिन फिर 27 अध्यक करता है तो मोरेकाल में मोरेकाल में जो वसुल हवा कर है उस वसुल हवा कर को स्टोर करने का काम करता है कोशाद्यक्ष का काम करता है व्यभारिक क्या काम करता है जितने भी मोरेकाल में दिवानी मामले हैं उस दिवानी मामले का प्रमुक नियायदिश होता है और कार्मान्तिक क्या करता है मोर्यकाल में जितने भी कार खाने थे उस कार खानों का प्रमुक होता है तो कर्मांतिक व्यवारिक और सन्निदाता 18 तिर्थों में शामिल थे सिताजक्ष 18 तिर्थों में शामिल नहीं है यह 27 अध्यक्ष में शामिल है clear आगे चलते हैं तो मोर्यकाल के प्रशाशन से related प्रशन हो गया 10 के बाद में अगला प्रशन हो बहुत ही normal प्रशन है आपको पता है 78 इस्वी में 78 इस्वी में शक्त समवत को प्रारंब करने वाला राजा कौन सा है तो कौन होगा शक्त समवत, अठुत रिष्वी भारत का रास्टी समवत йस शक्त समवत अठुत रिष्वी में प्रारंब होगा था और शक्त समवत को प्रारंब किया था कनीश्कने कुशान वनिशा से रिलेटेड है अठुत रिष्वी में ही फूर्त बोद्ध विद्वान का थे ह 이용. ईधिकर किया था और कनिश्व के दर्बार में अश्मगोश वसुमित्र जिसे बहुत बड़ी विद्वान बी निवास करते थे रुद्रधामन शक्वंश का है जुनागर्ड में सूराशन जिल से संम्मधित इसका नाम आता है और बारत में संस्क्राइट का पहला अभीलेक जुनागड अभीलेक लिखवाने का श्री रुद्रधावन को दिया जाता है पुष्यमितर शुंग जिसने अंतिम राजा वरादत की अतिया करके मोर्य वंच को खतम किया और भारत में शुंग वंच को प्रारंब किया और चंद्रगुप्त दृतिया गुप्त वंच्छ से रिलेटेड है जिसका उल्ले कपन पिछले प्रश्णों में कर चुके हैं 11 प्रश्ण तक अपन पहुंच चुके हैं 12 प्रश्णों चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में असत्य कथन को पहचानी है ध्यान से चार ओप्षन को देखो ओप्षन थोड़े से लंबे हैं लेकिन आपने चंद्रगुप्त मौर्य को पढ़ रखा है ताप इसी तरह से इस ओप्षन को प्रश्णों को निकाल लोगे अंसर को तो पहला ओप्षन देखना मुद्रालाक्षश ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य को विशल कहा गया है 305 इसा पुर्व चंद्रगुप्त वा सेल्यूकस के मद्दी युद्ध हुआ था 208 इसा पुर्व चंद्रगुप्त मौर्य ने पाटली पुत्र में सल्लेखना पद्दति से प्राण त्यागे थे और चंद्रगुप्त के समय मेगस्तनेज भारत आया था तो इसमें अपने लिए सही उप्षिन हो जाएगा स क्योंकि ये चंद्रगुप्त के बारे में सही नहीं है चंद्रगुप्त से सम्बंदित ये असत्यकतने कैसे चंद्रगुप्त के बारे में असत्यकतने तो देखना 208 इसा पुर्वत चंद्रगुप्त मोर्य ने संतारा प्रदत्ती से सलेखना प्रदत्ती से शरीर को तकलीप पहुचा करके प्राण त्यागे थे लेकिन पाटली पूत्र में नहीं श्रवण बेल गोला में और श्रवण बेल गोला कहां परे करनाटक में ठीकि बुन आपक् का खा ग्या है मुद्रा राक्षिश गृंति में विशा का दय लिखाए 305 इसा पुर्वत चंद्रगुप्त और सेल्यूकस .. जो उत्तरी पक्षम मीश्रिमा प्रांतaway राजा था सिकंदर के जीते होगे शेत्रों को संबाल रहा था उस सेल्यूकस और चंदरगुपते के बीच में जिद्दोबा था चंदरगुपते मोर्य जीत गया था सेल्यूकस हार गया था सेल्यूकस ने चार प्रांते चंदरगुपते मोर्य को दहेज में दिये थे और अपनी पुत्री हेलना या कारनेलिया का विवा चंद्रगुप्त मौर्य से करवाया था सही है और चंद्रगुप्त मौर्य के समय मेगस्तनिस भारत में आया था जिसने पांस-छे साल भारत में रेकर के एक प्रसीद्ध गरंत लिका है उस ग्रंथ का नाम है इंडिका क्लियर है तो श्रवन बेल गोला में प्राणत आगे थे नक की पाटली पुत्र में मेगस्तनिस के अनुसर कौन सा वर्ग भारती समाज का प्रकार नहीं है कोटिलिय ने अर्थिशासर में भारती समाज के चार वर्ग बताएं ब्रामन, शत्रिय, वेश्च वर्शुद्र और मेगस्तनिस ने अपने ग्रंथ इंडिका में भारती समाज के साथ वर्ग बताएं मेगस्तनिस का ये वर्गे करण सही नहीं है क्योंकि मेगस्तनिस ने भारत की वर्ग विवस्ता को वर्ण विवस्ता को जाने बिना ही जिस तरह के पेशे को लोगों को देखा उस तरह के पेशे को उसने वर्ण मन लिया तो दार्षनिक किसान सेनिक क्या कायस्ता कौन शामिल नहीं है तो इसमें शामिल नहीं है कायस्ता लिए लोग वे दो कॉपर शनिशकर करके एक एक शब्द को साइज अगर अगर अपन बना ले लिए तो साथ वर्गा आ जाते हैं दार्शनी किसान कारिगर, परशुपालग, सेनिक, सभासत, किसान साथ वर्ग थे उसमें कायस्त नहीं था कायस्त का उद्बग गुपते काल में हुआ था कायस्त लेखा संबन्दी एक जाती थी जो मोरे काल में स्टार्ट नहीं हुई थी वो गुपते काल में प्रारंब हुवी थी तेरा प्रशन हो चुके हैं चोदो और लास्ट प्रशन अपन देख लेते हैं अशोक के कौन से लेक से दम्म महामात्र की नियुक्ति का वर्णन मिलता है मौस्ट से मौस्ट इंपोर्टेंट क्वेशन है तो आंसर इसका सही हो जाएगा अपना पाँचवा वर्शन शिलालेक अब देखते हैं धम्म महामात्र क्या है कलिंग युद्ध अशोक ने जीता लाखों लोग मारे गए अशोक का रदे परिवर्थित हुआ शेव धर्म छोड़कर के बोद्ध धर्म का अनिये बन गया और तलवार छोड़कर के जन कल्यान कारी कारियों में लग गया खोद का रदे परिवर्थित हो चुका है लोगों का रदे भी परिवर्थित करना चाता है और लोगों का रदे परिवर्थित करने के लिए उसने नेतिक आचार सहीताओं को शिला लेकों के माध्यम से भारत के अलग अलग जगह पर लिखवाया उस नेतिक आचार सहीताओं का जो अधिकरी था उस अधिकरी को केते हैं धम्माहामात्र और जनता का रदे परिवर्थित करने के लिए मैं धम्माहामात्र नामक अधिकरी की नियुक्ति कर रहा हूँ ऐसा उल्लेक उसके पांचवे वरहद शिलालेक से इसकी जानकारी मिलती है क्लियर है? तेरवे वरहद शिलालेक में कलिंग युद्ध की जानकारी मिलती है और पांच युनानी राजाओं के नाम मिलते हैं तीसरे वराश शिलालेक में राजुक नामक अधिकारी की नियुक्ति का वर्णिन मिलता है और पांचवा वराश शिलालेक नहीं है स्थम्बलेक है आगे वीडियो में हम गुप्तकाल से आगे के टोपिक पर बहुत करेंगे पहला हर्शवर्दन, राचकुतकाल और उसके आग और योजना को फोलो कीजिए, सेलेबस को कंप्लीट कीजिए, ज्यादा कंटेन पढ़ने से अच्छा है कि कम विशेवस्तु को लेकर के बार बार उसका दोरा करो, सेलेबस कंप्लीट हो जाए, दोरा होता रहे, पोजेटिव सोच बनी रहे और तनाव हावी नहीं हो, इस त खुद का प्रबंदन करते हुए तैयारी को जारी रखिए, निश्चीती सफलता आपको मिलेगी, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद